So what's up guys welcome back to my video in this video lecture हम गाइस जो जो टॉपिक है इसके अंदर चैप्टर पाठ आठ समय जो है, ये संस्कृत में दिया है एकदम संस्कृत वर्ड्स में तो ये हम करेंगे। तो ये टॉपिक्स जो है ना इनके, आज हम वो समझेंगे। तो गाइज़ अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करना और सब्सक्राइब भी करना, क्योंकि गाइज़ आपके एक दो सब्सक्राइबर से मैं बहुत इम्प्रेस होता हूँ। और गाइज़ साथ ही साथ गाइज़ मोटिव भी होता होता गाइज़ प्लीज़ गाइज़ प्लीज़ एक लाइक कर करके जाना, अकेले मत जाना, छोड़ के इस वीडियो को एक कुछ तो करना, लाइक या सब्सक्राइब या कुछ भी। ठीक है गाइज़ कमेंट भी कर देना। तो चलिए बिना टाइम गवाए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो गाइज़ इसमें क्या है, कुछ सीन ऐसा है कि ना, जो घड़ी का जो कांटा होता है ना जैसे कि आपको पिक्चर में दिखाता हूँ। अब हम पूरा को क्या कहेंगे, पूर्ण नहीं कहेंगे, तो अब पूरे नौ बज गए, नाइन ज़ीरो ज़ीरो। तो अब पूरे तो उसे क्या कहेंगे, नव वादनम कहेंगे। वादनम मतलब होता है समय, नौ बज गए। फिर है जैसे कि यहाँ पे नाइन थर्टी हो रहे हैं सेकंड घड़ी में, आप देख सकते हो सेकंड घड़ी में यहाँ पे नाइन थर्टी हो रहे हैं, तो हम इसे सार्ध कहते हैं, क्योंकि ये आधा है ना, मतलब बारह का आधा छः है, मतलब कि ये आधा हो गया समय, मतलब ये आधा आधा समय हो गया है, दस और दस बजने में आधा घंटा और है, तो उसे हम कहेंगे सार्ध नववादनम, क्योंकि नाइन को हम संस्कृत में नव बोलते हैं। अगर आपने गिनती अच्छे से याद है गाइज आपको संस्कृत में एक से बीस तक का, तो गाइज आप कर सकते हैं, नहीं तो नहीं, या आप बारह तक भी कर लोगे तो सही है इस चैप्टर के लिए, क्योंकि इसमें बारह तक ही है नंबर। तो फिर उसके बाद यहाँ पे है गाइज, हम जब फोर्टी फाइव होता है, जैसे एट फोर्टी फाइव हो गया, तो हम इसे हिंदी में पौना कहते हैं, पौना, पौने नौ बज गए, तो उसे हम पादोन कहेंगे संस्कृत वर्ड में, पादोन नववादनम। ठीक है, अब आप सोच रहे हो यहाँ पे तो आठ बज रहे हैं, नौ तो बज नहीं रहे, तो फिर हमने नववादनम क्यों बोला? तो गाइस इस समय ये अगर आपने इसके रूल्स पढ़े होंगे समय के संस्कृत में तो आपको समझ में आएगा, नहीं तो नहीं। तो मैं एक बता देता हूँ आपको, जब भी ना एट फोर्टी फाइव होगा या सेवन फोर्टी फाइव होगा तो उसे आप आठ में लिखोगे अष्ट, छः छः फोर्टी फाइव होगा तो आप क्या लिखोगे, सब ये क्या कहते हैं, पादोन सप्तवादनम। तो समझ में आया? अगर नहीं आया तो एक बार कमेंट कर देना, मैं आपको एक वीडियो बना के भेज दूंगा इस यूट्यूब पे, तो आप उससे भी अच्छे से क्लियर ही समझ में आ जाएगा। तो फिर उसके बाद यहाँ पे गाइज अगर हम सवा नौ कहते हैं तो उसका मतलब होता है नाइन फिफ्टीन।
तो इसे हम कहते हैं संस्कृत में सपाद सपाद नववादनम। जैसे कि मैं आपसे एक तौर के एग्जांपल पे ले लूँ, ऐसे अभी एक्सरसाइज करेंगे हम। तो हम ले ले एक सेवन फिफ्टीन तो आप कहोगे सपाद, क्या कहोगे आप? सपाद सप्तवादनम, यही कहोगे, क्योंकि इस पिक्चर में आपने देखा है कि सपाद नववादनम लिखा हुआ है। तो मैंने आपको बोल दिया सेवन फिफ्टी तो आप सपाद सप्तवादनम कहेंगे। तो फिर उसके बाद गाइज़ यहाँ पे है आ, वैसे ही इस घड़ी सब में भी वही है सब कुछ तो बताया गया है। तो मैं आगे इसमें ज़्यादा गहराई में नहीं जाऊँगा क्योंकि इन सब का मीनिंग वही है जो मैंने आपको ये आपको बताया है। फिर उसके बाद गाइस इसमें क्या कहते हैं, ये जो है जैसे कि टू टू थर्टी है ना, टू थर्टी है, तो टू थर्टी को हम क्या कहेंगे, सार्ध त्रिवादने। फिर इसमें दिया गया है एट फिफ्टीन, तो हम इसे क्या कहेंगे, सपाद अष्टवादने। फिर उसके बाद है यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं, स्मरणीय में देख सकते हैं, किसी कार्य का समय बताने के लिए समय के साथ वादने शब्द का प्रयोग होता है। अब अभी मैंने आपको दो कम से कम पाँच छः बार बोल दिया है वादने वादने वो गिनती के साथ। तो मैंने आपको बता दिया था पहली शुरुआत में वीडियो के कि वादने का मतलब हो गया बजने, जैसे कि नौ बज गए, नौ बज गए, नव वादने। ओके, तो गाइस इतना तो आपको क्लियर होगा। आगे है यहाँ पे केवल समय बताने के लिए वादनम का प्रयोग होता है, जैसे एक वादनम, षड वादनम इत्यादि। फिर है यहाँ आधे के लिए सार्ध यूज होता है। अभी मैंने आपको बताया था सिक्स फोर्टी सिक्स फिफ्टीन को क्या कहते हैं, सार्ध नहीं, सिक्स फिफ्टीन को नहीं, सिक्स थर्टी को क्या कहते हैं, सड साध षड वादनम। वैसे ही फोर्टी फाइव मिनट के लिए पादोन यूज किया जाता है। अब मैंने एक घड़ी बढ़ा के बोला था आपको, जैसे कि मैंने बोला सेवन फोर्टी फाइव, आप बोलोगे पादोन अष्टवादनम। फिर उसके बाद फिफ्टीन के लिए सपाद यूज किया जाता है, इसमें दिया गया है तो सपाद फिफ्टीन के लिए यूज किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे ले लूँ मैं फाइव फिफ्टीन, पन ए, क्या कहोगे आप, सपाद पंचवादनम। फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे आप यहाँ देख सकते हैं, आप यहाँ पे दिया गया है कुछ एक्सरसाइज नीचे, आप यहाँ पे गौर करोगे तो ये सब भी उसी के बेस पे है। तो गाइस चलिए आगे पेज पे पढ़ते हैं। तो यहाँ पे गाइस आप देख सकते हैं यहाँ पे घड़ी नहीं दिया है, यहाँ पे बस हमें बताया गया है।
तो जैसे कि सेवन थर्टी है ना तो इसका क्या होगा? आधा ये मतलब कि सार्ध सार्ध सप्तवादनम। फिर उसके बाद यहाँ पे दिया गया है टेन तो यहाँ हो जाएगा पूर्ण, एकदम पूर्ण है ना तो दस वादने हैं, दस वादने। फिर फोर्टी फाइव है, इलेवन फोर्टी फाइव हो रहे हैं तो मैंने आपको बताया था एक घड़ी बढ़ा देना है तो यहाँ हो जाएगा पादो द्रु दस वादने। फिर उसके बाद यहाँ पे है लास्ट में वन फिफ्टीन तो वन फिफ्टीन एक एक बज के पंद्रह मिनट हो रहे हैं तो हम इसे सपाद कहेंगे। एक एक क्या कहते हैं, सपाद एक वादने हो जाएगा। फिर उसके बाद गाइस यहाँ पे टिक वाला है, एक सेकेंड। तो यहाँ पे टिक वाला है गाइस, जैसे कि आप देख सकते हैं टिक वाला है। तो टिक वाला आ गया तो और भी इजी होगा आपके लिए। तो ये सब टिक वाला है और इधर भी यही वाला टिक है। तो गाइस मैं ज़्यादा बताऊंगा नहीं क्योंकि बहुत कॉमन चीज़ है, अगर आपको समझ में नहीं आया तो गाइस तो गाइज़ यहीं पर मैं एंड कर देता हूँ वीडियो को। अगर अच्छा लगे guys video like and subscribe कर देना, बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो बनाने में और गाइज़ हफ्ता भर लग जाता है, तो प्लीज़ गाइज़ समझो मेहनत को, वीडियो अकेला मत छोड़ के चले जाना, लाइक कर देना या सब्सक्राइब कर देना, जो भी करना, लेकिन गाइज़ प्लीज़ कर देना। चलिए मिलता हूँ अगले वीडियो में, गुड बाय।